हेलो फ्रेंट तो आज मैं आपको बताऊंगा के हमें राम राम क्यों बोलना चाहिए राम सब्द बनता है रा से आ से और मा से और हिंदी सब्दावली के अनुसार रा 27 वे स्थान पर आता है आ दूसरे स्थान पर आता है और मा 25 वे स्थान पर आता है और इन सभी को मिलाकर होते हैं चवण तो अगर हम राम राम कहें तो 108 हो जाता है और हिंदु धर्म के अनुसार हम किसी भी भगवान का नाम 108 बार जाप करते हैं तो हमें सिद्धी प्राप्त हो जाती है और केबल भगवान राम का ही ऐसा नाम है जिसे दो बार कहने से हमें सिद्धी प्राप्त हो जाती है इसलिए हमें हमेशा राम राम बोलना चाहिए अगर आपको ये फैक जानकर अच्छा लगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजी वीडियो को लाइक कीजी और बेल आइकन दबाना ना भूलें और कमेंट में लिक कर जरूर बताए कि वीडियो कैसी लगी